Photo पर से watermark kaise hataye. Photo में जो आप देख रहे हैं watermark दिख रहा है, तो इसको कैसे हटाएंगे देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ एआई photo जनरेट किया है जिसमें कि आपको नीचे watermark दिख रहा होगा। तो इस watermark को हम आसानी से कैसे हटा सकते हैं, रिमूव कैसे हटा सकते हैं, और आप इस वीडियो पर क्लिक किए हैं ये जानकर कि हम photo पर से watermark को कैसे रिमूव करेंगे। और मैंने यहाँ पर बहुत सारे photo से हटा भी लिया है, आप देख सकते हैं। यही हमने आपको जो स्टार्टिंग में दिखाया, ये देख सकते हैं नीचे watermark दिख रहा है और यहाँ पर watermark आपको नहीं दिखेगा इस सब में। देखिए मैंने किस तरह से स्मूथली तरीके से watermark को photo पर से रिमूव कर दिया है। तो आप भी इस तरह से photo पर से watermark को कैसे रिमूव कर सकते हैं ये इस वीडियो में जानेंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप लोग सीख जाएंगे किस तरह से photo se watermark को रिमूव किया जाता है। तो जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक देखते रहिए। वीडियो में पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब, ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप कुछ नया सीख सकें। चलिए शुरू करते हैं। एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखें हैं, उसको ओपन करते हैं। आपको बताएंगे वीडियो में कि वो कौन सा एप्लीकेशन है। तो इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया, कुछ इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पर प्लस पे हम क्लिक करेंगे और हमारा यहाँ पर गैलरी ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम जिस photo से अभी watermark रिमूव नहीं किए उसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस photo से जो है हम watermark को रिमूव करेंगे। तो नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर स्टाइल्स है, उसके बाद आप देख सकते हैं टूल्स है, एक्सपोर्ट है। तो हम टूल्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे बीच में, तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा हीलिंग का, आप देख सकते हैं हीलिंग। तो चलिए हम हीलिंग पे क्लिक करते हैं और उसके बाद इसको क्या करेंगे, हम जूम कर लेंगे। दोनों उंगली की मदद से इस तरह से जूम कर लेंगे बीच में। उसके बाद जूम करने के बाद यहाँ पर जो है हम उंगली की मदद से इस तरह से रेड आ रहा है जो, इसको ऊपर पे watermark जहाँ जहाँ है उसके ऊपर इस तरह से घीस देंगे और उसके बाद छोड़ देंगे। देख सकते हैं watermark स्मूथली तरीके से हमारे photo से रिमूव हो चुका है। उसके बाद इसको सेव करना है तो नीचे एरो का ऑप्शन है, देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट का ऑप्शन है थर्ड नंबर, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव पे क्लिक कर देंगे। ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद फिर दूसरा photo से रिमूव करना है तो यहाँ पर ओपन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दूसरा photo ले लेंगे। चलिए एक photo और मैं आपको दिखा देता हूँ रिमूव करके। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई एक photo ले लेता हूँ और ये देख सकते हैं इसमें भी watermark है। तो चलिए टूल्स पे क्लिक करेंगे और हीलिंग पे क्लिक करेंगे और इसको जूम कर लेंगे इस तरह से दोनों उंगली की मदद से। और उसके बाद इसके ऊपर जहाँ भी watermark है उसके ऊपर उंगली से इस तरह से रेड कर देंगे और हटा देंगे। बस ये देख सकते हैं watermark रिमूव हो चुका है। ओके कर देंगे और एक्सपोर्ट पे क्लिक करके सेव कर देंगे। ये हमारी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे गैलरी में सेव हो चुका है और हमारे photo se watermark हट चुका है, रिमूव हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, आप इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो अब आप जानना चाहते होंगे उस एप्लीकेशन का नाम, तो उस एप्लीकेशन का नाम मैं आपको बता देता हूँ। उस एप्लीकेशन का नाम आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर जाएंगे, स्नैपसीड, आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का नाम है स्नैपसीड। आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके इस तरह से अपने photo se watermark को रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब, ताकि कुछ नया सीखने को आपको हर रोज़ मिल सके। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.